आ, मुझे देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ है कि एक नए इतिहासकार का जन्म अमेरिका में हुआ है, जो पुनः धर्मनिरपेक्षता को परिभाषित करने का काम कर रहा है। जिन्ना की मुस्लिम लीग जिसने देश के बंटवारे किए हों, वो मुस्लिम लीग जिसके तमाम लोग विभिन्न आरोपों में पकड़े गए हों, जो केवल एक जाति और धर्म के लिए काम करती हो, वो धर्मनिरपेक्ष हो गया। बजरंग दल सांप्रदायिक हो गया, RSS सांप्रदायिक हो गया। क्यों? वो भारत माता की जय बोलता है। जो भारत माता के बारे में अनर्गल प्रलाप करें, जो जम्मू कश्मीर के बारे में ये बोले कि 370 हटी तो वो अलग, वो पाकिस्तान में चला जाएगा, वो सब धर्मनिरपेक्ष हैं। क्यों? क्योंकि वोट चाहिए। मैं समझता हूं कि अब भारतवर्ष में कोई इनकी बात सुनता नहीं, तो विदेश में जाकर वो जिस प्रकार का अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं, मैं समझता हूं कि कोई भी सच्चा हिंदुस्तानी भारतीय जो राष्ट्रभक्त है, वो अपने देश की जो बुराई है वो विदेश में जाकर करे, इससे बड़ा दुर्भाग्य किसी का नहीं हो सकता। मैं समझता हूं कांग्रेस की मुश्किल कि सभी जाति और धर्म उनका बहिष्कार कर रहे हैं और वो एक हाशिए पर आ चुका दल है, एक ऐतिहासिक जर्जर इमारत है जो कभी भी ढह सकती है। लेकिन इस प्रकार का उस पार्टी का कोई नेता, राष्ट्रीय दल का, वो एक दल के बारे में जो किसी संप्रदाय से संबंधित है, जिसकी तमाम गतिविधियों पर विभिन्न प्रकार के लोगों ने उंगली उठाई है, वो धर्मनिरपेक्ष हो गया, उसका सर्टिफिकेट दे दिया। और बजरंग दल और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और बीजेपी वो भारत माता की जय बोलती, वो सांप्रदायिक हो गया। ये दोहरा चरित्र का जवाब मैं समझता हूं कि 2024 में जनता देगी। और बाहर विदेशी मानसिकता की जो सोच है, जो विदेशी मानसिकता के कीड़े हैं कांग्रेस के इन प्रौढ़ युवा नेता में, जिनको युवा भी लोग बोलते हैं, लेकिन प्रौढ़ के आप तो वृद्धावस्था की तरफ जा रहे हैं, 50 का आंकड़ा पार हो चुका है। मैं कहूँगा कि इनको सम्मानित नेता हैं, इनको भारत की अस्मिता के बारे में जरूर सोचना चाहिए, प्रतिष्ठा के बारे में जरूर सोचना चाहिए।
वाशिंगटन के साथ।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.